Everyone, this is Ashutosh Kumar. I welcome you on my YouTube tutorial channel ASHUTOSH SIR. तो आज की इस ऑनलाइन ई क्लास में हम लोग अ लीजेंड ऑफ नॉर्थलैंड एक poem पढ़ने वाले हैं। इसकी हिंदी को समझेंगे लाइन टू लाइन। Class9 के NCERT पैटर्न पर जो बेस्ड बुक है उसमें ये poem दी हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं और poem को समझते हैं कि इसमें क्या चीज़ें बताई गई हैं। Poem को लाइन टू लाइन में बताऊंगा तो आप लोग पेन पेपर लेकर बैठ जाएं और जो भी मीनिंग्स नहीं आएंगी वर्ड्स की उनको नोट करते जाएंगे, साथ ही साथ इस poem का अर्थ भी समझते चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Poem स्टार्टिंग में कही जा रही away away in the Northland. Away away का मतलब काफ़ी दूरी पर, दूर दूर, एक सुदूर यानी जो दूर का स्थान होता है, एक जगह होती है, उसके बारे में यहाँ बताया जा रहा। नॉर्थलैंड का मतलब है दक्षिण भाग में जो बसने वाले जगह हैं, स्थान हैं, उनको कहा गया है नॉर्थलैंड। तो जो सुदूर एरिया है यानी दूर, जो हम जहाँ रहते हैं वहाँ से काफ़ी दूरी एरिया में जो नॉर्थलैंड है उस जगह की ये कहानी है। कुछ ऐसा है वहाँ पर कि where the hours of the day are few, जहाँ पर दिन के जो समय होते हैं, दिन का समय का मतलब ये है कि दिन जैसे हम लोग देखते हैं कि 24 घंटे का एक पूरा एक पहर बनता है, दिन बनता है पूरा, तो उसमें 12 घंटे दिन होता है और 12 घंटे की रात। लेकिन कुछ ऐसी जगह जहाँ पर बहुत कम घंटों का दिन होता है, तो यहाँ पर उसी जगह के बारे में कहा जा रहा है कि वेयर द आवर्स, आवर्स का मतलब घंटे, ऑफ द डे दिन में जो घंटे होते हैं वो आर फ्यू बहुत कम होते हैं। एंड द नाइट्स, और जो वहाँ पे रातें हैं यानी जो रात होती हैं वो are so long in winter, कि वो ठंड के समय में बहुत बड़ी बड़ी लंबी लंबी रातें होती हैं। इतनी लंबी रातें that they can not sleep them through, कि कोई भी व्यक्ति पूरी रात सो नहीं सकता है। अब जैसे बहुत से लोग सात घंटे छः घंटे सोने की क्षमता होती शरीर की, तो उतना ही सो सकते हैं। पूरी रात अगर वो बारह घंटे से ज़्यादा की हो जाए, पंद्रह घंटे सोलह घंटे की रात हो जाए, तो कोई पूरी रात तक सो नहीं सकता है। इस प्रकार की स्थिति वाला एक जगह है। तो इन चार लाइनों में ये बताने की कोशिश की गई है कि नॉर्थलैंड में एक ऐसी जगह नॉर्थलैंड की है जहाँ पर दिन के घंटे कुछ कम होते हैं, रात काफ़ी लंबी होती है, इतनी लंबी रातें कि लोग वहाँ पर पूरी रात सो नहीं सकते हैं। ऐसी जगह की कहानी है। वेयर दे हार्नेस, आगे बताया जा रहा है कि where they harness the swift reindeers, कि जहाँ पर स्विफ्ट तेज चलने वाले रेंडियर्स यानी बारह सिंघा देखे जा सकते हैं। और हार्नेस का मतलब यहाँ पे जोतने के समान, उनका जो सींग वगैरह है वो ऐसे दिखता है जैसे वो खेत जोतने के लिए हल का काम करते हैं, इस तरीके का। तो वो तेज चलने वाले जो बारह सिंघा है वो वहाँ देखे जा सकते हैं। द स्लेक्स, वहाँ पर स्लेक्स देखने को मिलेंगे, जो बर्फ़ पे चलने वाली गाड़ी होती है। देखा होगा बर्फ़ पे चलने फिसलने के लिए एक ऐसे गाड़ी बनाई जाती है जिस पे बैठकर कुछ लोग यात्रा भी करते हैं, और उसे कुछ जानवर जैसे बैल हो गया या भालू हो गया या और प्रकार के जानवर जो कुत्ते होते हैं बड़े बड़े साइज़ के, उनके द्वारा उसे खिंचवा कर कुछ मज़ा लेने के स्टाइल में चलते हैं और कुछ ज़रूरत के हिसाब से, तो उन गाड़ियों को स्लेक्स बोलते हैं, यानी बर्फ़ पर चलने वाली गाड़ी जो खींच कर चलाई जाती है, फिसलती है उसके ऊपर बर्फ़ पे। तो वो गाड़ियों को खींचने वाले यहाँ बारहसिंगा देखने को मिलते हैं। व्हेन इट स्नोज, जब वहाँ पर बर्फ़बारी होती है यानी बर्फ़ गिरती है। एंड द चिल्ड्रन, और वहाँ पे जो बच्चे हैं लुक लाइक द बियर्स कब, ठंड के सीजन में जब बर्फ़ गिरना शुरू होती है तो बच्चे एकदम पूरी तरह से भालू के बच्चे ऐसे दिखने लगते हैं। अब भालू के बच्चे ऐसे इसलिए दिखने लगते हैं क्योंकि वो बड़े बड़े टोपे लगा लेते हैं, कैप लगा लेते हैं जिसमें कान भी बना हुआ है, फर वाला ड्रेस है, तो अपने आप को ठंड से बचाने के लिए बहुत ढेर सारा कपड़ा पहन लेते हैं और ऊपर से बर्फ़बारी हो रही है तो जब बर्फ़बारी होती है तो शरीर उनका काफ़ी मोटा दिखने लगता है, तो एकदम भालू के बच्चे ऐसे नज़र आने लगते हैं, यानी कुछ फ़नी मोमेंट बन जाता है, एक मज़ा के अच्छा सा देखने में चेहरा लगता है उनका। In their funny and furry clothes, कि जो फरी क्लॉथ्स यानी वो फर वाले कपड़े जो पहनते हैं, बाल वाले कपड़े जो होते हैं, भालू के जैसे बाल वाले कपड़े वो जब पहनते हैं ठंड से बचने के लिए तो उसमें वो काफ़ी फ़नी दिखाई देते हैं। तो इन चार लाइनों में कहा है कि उस जगह पर स्विफ्ट रेंडियर देखने को मिलता है, यानी तेज़ चलने वाले बारहसिंघा। जब बर्फ़बारी होती है तो वो बर्फ़ पर फिसलने वाली गाड़ी को खींचते नजर आते हैं। वहाँ पर बच्चे जो हैं भालू जैसे नज़र आने लगते हैं क्योंकि वो खूब ढेर सारे कपड़े पहनते हैं ठंड से बचने के लिए। तो एक ऐसे स्थान की कहानी हम लोग सुन रहे हैं। They tell them a curious story, तो वे उन्हें एक क्यूरियस, क्यूरियस का मतलब है उत्सुक कर देने वाली, जिज्ञासा, जिसमें अजीब सा कुछ हो, अजीब सा सुनने लायक कुछ हो, ऐसी एक कहानी वो उन्हें सुनाते हैं। आई डोंट बिलीव इट, ये जो poet हैं phoebecary, ये कहते हैं कि मुझे ऐसी कहानियों पे विश्वास नहीं है, यानी कि ये कहानी काल्पनिक हो सकती हैं, ऐसी कहानियाँ जो सच में ऐसा नहीं होता है, मगर फिर भी वहाँ ऐसी कुछ कहानियाँ सुनाई जाती हैं। इट्स ट्रू, जो सत्य है वो इस प्रकार का कि and yet you may learn a lesson, कि आप उन कहानियों से एक कोई ना कोई शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, कोई सीख प्राप्त कर सकते हैं। If I tell you tell to you, यदि उस कहानी को मैं तुम्हें बताऊं, यानी वहाँ की जो सुनी हुई कहानी है यह हमें बता रही है, और जो कहानी वहाँ गई जाती है, लोगों को बताई जाती है, उस कहानी के विषय में ऐसा है कि उससे कुछ हम लोग सीख भी सकते हैं, यानी कुछ सीखने वाली बातें होती हैं। अब कहानी एग्जैक्टली क्या है, क्या कहानी वहाँ सुनाई जाती है, वो यहाँ पे स्टार्ट हो रही है कि वंस, एक बार की बात है, when a good Saint Peter, कि एक संत थे, संत जो साधु संत जैसे हम लोगों ने देखे हैं, हमारे भारत में भी साधु संत बहुत देखने को मिलते हैं, तो वो जो साधु संत प्रकार के एक व्यक्ति थे सेंट पीटर, जिनका पीटर नाम था, वो वहाँ थे। Lived in the world below, शहर पूरे विश्व के एक कोने पर, एक जगह पर वो रहते थे, एक ऐसी जगह पर जहाँ पर लोग जनरली नहीं पाए जाते, यानी वहाँ पर एक तपस्या करने के हिसाब से या वहाँ समाज से दूर रहने के हिसाब से वहाँ पर वो रहते हैं। एंड वॉक्ड अबाउट इट, और वह हमेशा भ्रमण किया करते थे। वॉक्ड अबाउट इट, भ्रमण करना मतलब चारों तरफ टहलना, टहलते थे। प्रीचिंग, उपदेश देने के लिए। तो साधु संत का क्या कार्य होता है, आपने देखा है कि साधु संत एक जगह से दूसरी जगह केवल टहलते हैं और उसके बाद उपदेश यानी अच्छी बातें जो भी होती हैं, मानवता से जुड़ी बातें, ईश्वर से जुड़ी बातें, उनको लोगों को तक पहुंचाते हैं। तो यह भी वैसे एक काम कर रहे थे। जस्ट एज ही डिड, जैसे कि वो हमेशा किया करते थे, you know.
कि आप जानते हैं कि सेंट पीटर या संत जैसे लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, उपदेश देते हैं और भ्रमण करते हैं पूरे विश्व का, जहाँ जहाँ पर उनका मन होता है वहाँ जाते रहते हैं इस तरह से। And he came to the door, वह एक दिन ऐसे भ्रमण करते करते एक दरवाजे के पास पहुँचे, ऑफ अ कॉटेज, एक झोपड़ी के पास। कॉटेज का मतलब झोपड़ी, दरवाज़ा डोर। तो एक झोपड़ी के दरवाजे पर वो पहुँचे। In travelling round the earth, जब वो पृथ्वी का भ्रमण कर रहे थे तब, वेयर अ लिटिल वुमेन, जहाँ पर एक छोटी सी औरत थी, यानी कद में छोटी सी थी, वॉज मेकिंग केक्स, वह रोटियाँ बना रही थी। केक का मतलब यहाँ पे रोटियाँ हैं, तो वह रोटी बना रही थी, मेकिंग मतलब बना रही थी। And baking them on a hearth, और उन्हें एक हर्थ पर, अंगीठी, हर्थ का मतलब होता है अंगीठी, अंगीठी पर बेक कर रही थी। बेक का मतलब होता है सेंकना, पकाना, भूनना, जिसे आग पर भूनते हैं तो उसको बेकिंग बोलते हैं। तो वह अंगीठी पर उसको रोटी को बेक रही कर रही थी, यानी भून रही थी। तो उनके पास ये पहुँचे। And being faint of fasting, Sant Saint Peter जो थे वो भूख से उनको बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई थी, तड़प रहे थे, तो उससे बिल्कुल एकदम मूर्छित अवस्था में होने वाले थे। फेंट का मतलब बेहोश होने वाले, मूर्छित होने वाले थे। फास्टिंग का मतलब भूख से, बीइंग होने की अवस्था इनकी ऐसी थी। द फॉर, ऐसा इसलिए हुआ था कि for the day was almost done, क्योंकि पूरा दिन बीत गया था, इन्होंने कुछ खाया नहीं था। पूरा दिन जो था ऑलमोस्ट डन, लगभग ख़त्म होने के कगार पे था। ही आस्क्ड हर, वह उस महिला के पास पहुँचे, उस महिला से उन्होंने रोटी की मांग की। From her store of cakes, उसके पास जो रोटियों का भंडार था केक का, उससे उन्होंने एक अपने लिए रोटी मांगी। तो संत लोग जो होते हैं भिक्षा मांग कर अपना काम चलाते हैं, तो इन्होंने भी वही काम किया। तो इन्होंने उनसे जब रोटी मांगी तो to give him a single one, और उनसे कहा कि उन्हें एक छोटी सी रोटी उसमें से दे दें, ऐसा सेंट पीटर ने कहा। सो, उसके बाद he made a little cake, very little cake. तो जो महिला थी उसने एक छोटा सा यानी टुकड़ा लिया केक, एक छोटी सी रोटी बनाई और उसे बनाकर उनको देने के लिए प्रयास किया। तो बट एज ही बेकिंग ले, जैसे उसने पकने के लिए अंगीठी के ऊपर उसने डाला, ले का मतलब उसने अंगीठी के ऊपर रखा उस रोटी को पकने के लिए, भूनने के लिए। शी लुक्ड एट इट, उसने उस रोटी की तरफ देखा, and through though it seemed too large to give away, तो वो रोटी जो है फूल कर खूब गोल सी बड़ी सी हो गई, यानी छोटा सा जो एक टुकड़ा लिया था रोटी बनाने के लिए, वह बेलने के बाद जब उन्होंने अंगीठी पे डाला तो फूलने के बाद वो बड़ी रोटी दिख गई। तो इनके मन में एक लालच आ गया कि रोटी जो है बहुत बड़ी है और हम ये रोटी इनको ऐसे फ्री में कैसे दे दें। तो उन्हें ये लगा कि बड़ी रोटी नहीं देते, कोई छोटी सी रोटी दोबारा बना लेते हैं और दोबारा इन्हें देते हैं। देयरफॉर इसलिए उन्होंने क्या किया, वो महिला ने, कि शी नीडेड अनदर, उन्होंने नीडेड, नीडेड का मतलब गूंथा, आटा गूंथते हैं जो, तो नीडेड का मतलब गूंथना होता है। तो उन्होंने एक दूसरा लोई गूंथा और उसको गूंथने के बाद में स्टिल स्मॉलर वन, छोटा सा टुकड़ा, जो पहले टुकड़ा लिया था रोटी बनाने के लिए उससे भी छोटा टुकड़ा लिया और उससे बनाना शुरू किया। बट इट लुक्ड, लेकिन जैसे इसे फिर पकने के लिए अंगीठी पे रखा, when she turn it over, जैसे उन्होंने इसे रोटी बना दी, as large as the first had done, यह रोटी भी उतनी ही बड़ी बनी जितनी बड़ी पहले वाली बनी थी।
अब इनके मन में लालच ये आ रहा था कि जब हम खाते हैं तो ये छोटा सा दिखाई देता रोटी, लेकिन जब पका के किसी को देते हैं, बनाते हैं तो बहुत बड़ी रोटी दिखाई दे रही। तो उनके दिमाग में आता है उस महिला के कि she took tiny scarf of dough, कि वह फिर थोड़ी छोटी सी लोई लेती है। स्कार्फ ऑफ डफ, इसका मतलब होता है लोई, यानी आटे के जो गूंथा हुआ होता है उसका छोटा सा टुकड़ा भाग लिया उसने, टाइनी छोटा सा, और उसने वो जो गूंथा हुआ आटा लोई लिया उसको रोल करके फिर रोटी बनाना शुरू किया। And rolled and rolled it flat, roll कर करके उसने फिर उससे रोटी दोबारा से बनाई। And baked it thin as wafer, और इतना पतला उसने बनाने का प्रयास किया जैसे पपड़ी बनती है, पतली सी हल्की सी, वेफर का मतलब पपड़ी, तो उसने ऐसे पपड़ी जैसा बनाने का प्रयास किया, छोटी सी रोटी बनाने का प्रयास की। बट लेकिन she couldn't part with that, लेकिन वह इसे भी जो है उससे छोटा नहीं बना सकी जो पहले वाला बना था। अब उसके मस्तिष्क में ये आने लगा कि फॉर she said, उसने तुरंत ही अपने आप में बड़बड़ाते हुए कहा कि my cakes that seem too small, कि जब मैं कोई रोटी बनाती हूँ बहुत छोटा दिखाई देता है। कब? When I eat them myself, जब मैं अपने खाने के लिए बनाती हूँ, यानी कितनी बड़ी रोटी बना लूँ और खाते समय मुझे लगता है बड़ी छोटी सी रोटी बनी है या छोटी रोटी खा रहे हैं। लेकिन are yet too large to give away, लेकिन देते समय ये इतनी बड़ी क्यों नज़र आ रही है। So she put them on the shelf, इसीलिए उसने उस रोटी को भी उठा के डिब्बे में ले जाकर रख दिया। दरअसल उस महिला के मन में लालच आ गया था। लालच यह था कि मैं फ्री में किसी को अगर रोटी दे रही हूँ तो मैं निःशुल्क रोटी क्यों दूँ और बड़ी रोटी क्यों दूँ। जब मांगने वाला कोई व्यक्ति आता है तो उसको बहुत छोटा सा देते हैं। यह उसके मन में विचार आ गया था। इस विचार से उसे ऐसा लग रहा था कि बड़ी रोटी तो हमें देनी ही नहीं है, इसलिए वो बार बार प्रयास कर रही थी छोटी रोटी बनाने का, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा था। देन अब ये कहानी पूरी ऐसे चलती रही। उतनी देर में जो सेंट पीटर थे उन्हें गुस्सा आ गया। Then grew God Saint Peter grew angry, उन्हें बहुत तेज गुस्सा आ गया। For he was hungry and faint, क्योंकि वह भूखे थे, हंग्री और फेंट, मूर्छित हुए जा रहे थे, एकदम भूख से उनका हालत जो है ख़राब होता जा रहा था। And surely such a woman, और उन्हें मन में विश्वास हो गया था कि जो इस प्रकार की महिला है निश्चित रूप से was enough to provoke a saint, कि वह किसी भी संत को उकसाने के लिए, प्रोवोक का मतलब उकसाने या गुस्सा दिलाने के लिए पर्याप्त हरकत कर चुकी है, यानी इस तरीके से करती हैं। एंड ही सैड, तो जो संत थे जब उन्हें गुस्सा आ गया उन्होंने तुरंत ही कहा कि you are far too selfish, तुम कुछ ज़्यादा ही जो है सेल्फिश हो, स्वार्थी किस्म की हो, लालची किस्म की। To dwell in a human form, और तुम इंसान के रूप में रह रही हो, सेल्फिश हो यानी तुम सिर्फ अपने विषय में सोचती हो तो तुम इंसान के रूप में रह रही हो। उनका कहने का अर्थ यह था कि जानवर जो होता है वो सेल्फिश होता है और इंसान जो है वो सेल्फिश नहीं होना चाहिए या होता नहीं है। तो उन्होंने कहा कि तुम इंसान के रूप में लेकिन इतनी अत्यधिक सेल्फिश हो तो तुम्हें इंसान नहीं होना चाहिए, तुम्हें पशु पक्षी या किसी प्रकार का और कोई जीव जंतु होना चाहिए। To have both food and shelter, कि तुम इंसान के रूप में यहाँ हो और इंसान बन के तुम दोनों ही चीज़ें प्रयोग कर रही हो, फूड भी और शेल्टर भी, यानी रहने का स्थान भी और खाने पीने की चीज़ें भी, इंसान के फॉर्म में रह के। ड्वेल का मतलब रहना।
किसी जगह पर, किसी स्थान पर। And fire to keep you warm, और अग्नि का प्रयोग भी कर रही हो अपने आप को गर्म रखने के लिए। ये जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पर चार लाइनों में जितनी चीज़ें बताई गई हैं, ये सब चीज़ें सामान्यतः किसी जीव जंतु यानी इंसान के अलावा किसी को प्राप्त नहीं होता है। तो यहाँ पर इसीलिए सेंट सेंट पीटर ने कहा कि तुम इंसान के रूप में यह सब चीज़ें दुरुपयोग कर रही हो, उसका उपयोग नहीं हो रहा तुम्हारे साथ में। एंड नाउ तुम्हें you shall build as a birds do, कि तुम्हें एक चिड़िया बन जाना चाहिए, यानी वह एक उसको श्राप देते हैं और उसे एक चिड़िया के रूप में उसे निर्माण कर देते हैं, उसका चिड़िया बना देते हैं उसको। Shall get your scanty food, scanty food, कह रहे हैं कि अब तुम्हें अपना जो खाना है स्कैंटी फूड मिलेगा, यानी तिनका रूप में, यानी खाना जो है तिनके के रूप में मिलेगा। अब जैसे चिड़िया जो होती हैं तो वो तिनके के रूप में छोटा छोटा दाना चुग चुग कर खाती हैं, ढूंढ ढूंढ कर खाती हैं अपने चोंच के माध्यम से। तो उन्होंने भी उसे श्राप दिया कि वो चिड़िया बन जाए और खाना ढूंढ ढूंढ कर उसे जगह जगह से खाना पड़े। By boring and boring and boring, boring करते हुए, बोरिंग का मतलब होता है छेद करना किसी जगह पर। तो ऐसा <clears throat> उन्होंने उसको जब वरदान दिया तो एक ऐसा चिड़िया बनाया उसको श्राप देते हुए कि वह एक ऐसी चिड़िया बने जो छेद करके, यानी पेड़ों में छेद करे, ज़मीन पर छेद करे और वहाँ से अपना खाना खोजे या उस जगह से निकाले। तो छेद करने वाली जो चिड़िया होती है उसको हम लोग वुड पिकर बोलते हैं, जिसको हिंदी में कठफोड़वा कहा जाता है, यानी लकड़ी को काठ फोड़वा, लकड़ी को काट कर वो अपना छेद बनाती है उसमें और उसमें रहने का प्रयास करती है, इस प्रकार की चिड़िया। तो यहाँ पर भी जो चिड़िया थी <clears throat> जो है वैसे ही उन्होंने उसको श्राप दिया और वो चिड़िया बन गई। ऑल द डे, पूरे दिन, इन द हार्ड, कि पूरे दिन उसे कठिन परिश्रम करना पड़े, और ड्राई फ्रूट, और उसे सूखा खाना, यानी सूखा सूखा जगह टुकड़े ढूंढ ढूंढ कर खाने के लिए उसे मिले। Then up she went through the chimney, और फिर वह उड़ते हुए वहाँ पर चिमनी पे जाके बैठ गई, यानी जब उसे चिड़िया बना दिया तो वह चिड़िया जाके एक चिमनी के ऊपर बैठ गई। नेवर स्पीकिंग अ वर्ड, अब कुछ वो कभी भी कोई शब्द नहीं बोल सकती थी। चिड़िया कोई शब्द नहीं वैसे भी बोल पाती है। आप देखते हैं कि चिड़िया जो है केवल चहचहाने का काम करती है, उसमें से कोई शब्द नहीं निकलते हैं जिसे आप समझ सकें। ये अलग बात है कि हम लोग अपने हिसाब से मतलब निकाल लेते हैं कि चिड़िया देखो ये कहना चाह रही है, ये कह रही है, लेकिन उसमें शब्द नहीं होते किसी प्रकार के। तो यह भी जब चिड़िया बना दी गई तो कुछ बोल नहीं सकती थी। And out of the top flew woodpecker, और जो वहाँ चिमनी थी उसके ऊपर पे जाके बैठ गई वो woodpecker. For she was change the bird, अब वह पूरी तरह से एक चिड़िया के रूप में बदल चुकी थी, अब वो चिड़िया बन चुकी थी। तो अब उसे अपना जीवन ऐसे ही व्याप्त आगे का बिताना था, क्योंकि सेंट पीटर ने उसे श्राप दे दिया था। She had a scarlet cap on her head, अब वह उसके माथे पर एक स्कारलेट गहरे लाल रंग का एक कलगी बना हुआ था। जैसे चिड़िया के माथे पर देखते हैं आप कहीं कहीं पर किसी किसी चिड़िया के ऊपर के कलगी टाइप का बना होता है, फर जिसे बोलते हैं, जैसे कबूतर उसके मुर्गे के सर पे बना होता है, कहीं कहीं पर आप तोता या मैना के ऊपर भी बना हुआ देखोगे कहीं कहीं किसी किसी जगह पे, उसी तरह से कठफोड़वा के ऊपर भी होता है। तो यहाँ पर उसी के सर के ऊपर एक लाल गहरे रंग गहरे रंग का जो है कलगी बन गया था। And that was left the same, उसी तरीके से उसे वहाँ पर छोड़ दिया गया। But all the rest of her clothes were burn, लेकिन उसके जितने कपड़े थे महिला के वो सब जल के काले हो गए थे। Black as coal in the flame, chimney पर बैठे जाके जब वो बैठे चिड़िया बन के तो उसके सब कपड़े, पंख, सब चीज़ें काले हो गए थे चिमनी के कलर से, रंग से। तो ये उसको जो श्राप दिया था वो श्राप इसीलिए दिया था कि इंसान के रूप में वो किसी का भला तो कर नहीं रही है, तो ऐसे में वह स्वयं जाकर चिड़िया बनकर महसूस करे कि खाना जब तलाशना होता है, ढूंढना होता है तो कितनी तकलीफ़ होती है, कितनी मुश्किल होती है खाना खोज खोजने के लिए। इस तरह से उसको वहाँ पर उसे श्राप दिया। And every country school boy, अब ये जो कहानी है, जो गीत है या ये जो मैसेज है, लगभग प्रत्येक गांव के सभी school के बच्चों को ये कहानी सुनाई दे रही है और ये देख सकते हैं वो has seen her in the wood, कि लकड़ी पर यानी पेड़ों पर, लकड़ी पर बैठे हुए उन्होंने उस चिड़िया को ज़रूर देखा होगा। वेयर she lives, जहाँ वो रहती है। In the trees till this very day, जहाँ पर सुबह सुबह चिड़िया आकर वो बैठ जाती है। Boring and boring for food, जहाँ पर वो चिड़िया अपने चोंच से कोठ मार मार के वह वहाँ पर उस जगह पर अपना छेद करके उस जगह से खाना निकालने का प्रयास करती है या वहाँ बैठने का प्रयास करती है। तो ये थी पूरी poem जो एक ट्रेडिशनल पॉपुलर स्टोरी थी और एक बैलेट के फॉर्म में, यानी कि ये कहानी को एक नाटकीय रूपांतरण करके गाना टाइप का बनाया गया है, जिसमें ये दिखाने की कोशिश की गई है कि किसी का स्वार्थी होना, सेल्फिश होना कहीं ना कहीं नुकसानदायक होता है और सेल्फिश व्यक्तियों को सज़ा ज़रूर मिलती है किसी न किसी प्रकार से। एक लालच जो है वो लालच एक प्रकार का एक पाप है और ऐसा पाप किसी की नज़र में अच्छा नहीं होता है। तो जितने भी लालची लोग हैं उनको जो है पनिशमेंट के लिए तैयार रहना चाहिए। इस तरीके का यहाँ पे संत ने बताने का प्रयास किया। इस महिला ने लालच की, जिसके परिणाम स्वरूप यह हुआ कि संत ने उसको श्राप दिया और वो चिड़िया बन गई। अब उसे खाना उतना पर्याप्त मात्रा में नहीं मिलता जितना उसे पहले कभी मिलता था। तो ये थी पूरी poem. आई होप कि poem सभी को समझ में आई होगी लाइन टू लाइन। अगर कोई भी अर्थ आपको कहीं पर भी कंफ्यूज कर रहा है तो कमेंट बॉक्स के थ्रू मुझसे अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं और इसके अलावा इसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आंसर रिलेटेड चीज़ें हैं jobnoteslab.in पर जाकर आप सर्च कर सकते हैं। Okay, thank you. Next episode में, नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में फिर मिलेंगे एक ऐसे नए poem के साथ। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ASHUTOSH SIR channel.